हेलो दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम, जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। एक आवश्यक सूचना है कि रात में मालती चौहान नाग बन के आती है अपने दुश्मन से बदला लेने के लिए। तो दोस्तों, आप लोग ये सच बात है कि मालती चौहान अपने दुश्मन का बदला लेने ज़रूर आई है नागिन बन के, और उनके घर के पीछे अभी और जब उनका देहांत हो रहा था, जब उनका देहांत हुआ और जब उनको अग्नि के लिए ले गए तो पोस्टमार्टम से निकलने के बाद तो मालती उसी तम उसकी आत्मा सांप बन गई, क्योंकि वो अपने दुश्मन से बदला ज़रूर लेगी मालती चौहान। तो इस टाइम अभी मालती चौहान नाग बनी हुई है, नागिन का रूप धर के आई हुई है और अपने बेटे का रक्षा कर रही है। तो आप लोग को बता दें, ये बहुत भयानक खबर है। अभी तक कोई सोशल मीडिया में ये चीज़ नहीं बताया, मगर हम आपको बता रहे हैं कि मालती चौहान नागिन बन के आ चुकी है, अपने बेटा का भी रक्षा कर रही है। तो दोस्तों, आप लोग को बता दें कि मालती चौहान को जिसने मारा वो स्वयं जानती है कि हमको कौन मारा कौन नहीं मारा, तो स्वयं अपना बदला ले लेगी। आपको ज़्यादा दिन तो नहीं, एक पंद्रह दिन के बाद आपको रिजल्ट आपके सामने दिखेगा। मालती चौहान स्वयं अपना बदला लेगी। एक नागिन का रूप धर के आई है, अपने घर पे रहती है जहाँ उसका ससुराल है, जहाँ पे नया घर बनवाई है। तो बता देते हैं दोस्तों कि मालती चौहान इस टाइम नागिन बन के अपने घर के पीछे एक बामी है, बिला है, वहीं पे ए, अपना <clears throat> सांप का रूप धारण करके वहीं पे रुकी हुई है और मौका देखेगी, मौका देखते हुए अपने दुश्मन का काम तमाम कर देगी दोस्तों। तो ये दोस्तों सबसे बड़ी खबर है। तो अब मैं यही बताना चाहता हूँ दोस्तों कि आप लोग जल्दी से जल्दी हमारे वीडियो को वायरल करिए, जल्दी से जल्दी से शेयर करिए, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो को फैलाइए। ये रियल बात है, ये कोई दिखावा नहीं है तो कोई फेक है। ये टीआरपी के लिए नहीं है कि टीआरपी के लिए हम ये सारी चीज़ें बोल रहे हैं। ये रियल बात है कि मालती चौहान नागिन बन के आ चुकी है और पीछे उसका जो घर है, उस पीछे घर के पीछे उसके बामी है, बामी में ठहरी हुई है। और बता दें कि वो बहुत जल्दी अपने दुश्मन से बदला लेने वाली है। तो दोस्तों देर ना करें, वीडियो को जल्द से फटाफट वायरल करिए, फटाफट लोगों के बीच फैलाइए, लोगों को जागृत करिए। आप लोग सही चीज़ नहीं दिखाते, झूठी बार बार वही चीज़ खबर, वही चीज़ रिपोर्टिंग, वही। हम आपको एक नया चीज़ बता रहे हैं नया, क्योंकि हम बजरंग बली के उपासक हैं, भक्त हैं, तो हम गुरु जी की सौगंध खा कहते हैं ना सब। मालती चौहान बहुत जल्द अपना बदला लेगी और नागी बन के आ चुकी है, सबको डसेगी, ऐसे डसेगी, ये सपनों में आई है वो, रियल बात है, आपको पता नहीं, हम आपको रियल बात बता रहे हैं। तो दोस्तों अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, कमेंट कर देना और बताइएगा दोस्तों। जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम।